महीनों से रुका हुआ पीरियड केवल एक दिन में आ जाएगा, आपको करना है केवल ये उपाय। हेलो दोस्तों, मैं हूं दीपा और स्वागत करती हूं आपका आपके अपने चैनल में। आप कैसे हैं ये बताने के लिए कमेंट में राधे राधे जरूर लिखिएगा। आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ होंगे, सुखी होंगे और अपना पूरा पूरा ध्यान रख रहे होंगे। दोस्तों, बहुत सी लेडीज़ों की जो पीरियड होती है वो एबनॉर्मल होती है। किसी की पीरियड रुक रुक के आती है, किसी की इरेगुलर होती है, कुछ लोगों की खुल के पीरियड नहीं आती है और कुछ लोगों की बहुत दिनों से पीरियड ही नहीं आई होती है। तो इन सारी परेशानियों से बचने के लिए दोस्तों आज मैं यहाँ पर एक नुस्खा बताऊंगी और बहुत से ऐसे उपाय हैं जिससे आपकी रुकी हुई पीरियड आसानी से आ जाएगी, इरेगुलर पीरियड रेगुलर हो जाएगी, रुक रुक के अगर पीरियड आती है तो पीरियड खुल के आएगी। क्योंकि दोस्तों अगर आपकी पीरियड नॉर्मली नहीं आती है, इरेगुलर होती है या फिर रुक रुक के आती है तो इससे आप वेट गेन कर सकते हैं, आपको पिगमेंटेशन हो सकता है, पिंपल्स आने की प्रॉब्लम हो सकती है, झाइयाँ आ जाता है, चेहरे पे कालापन आ जाता है। पीरियड ना आने पर आपको ये सारी परेशानियां हो सकती हैं। दोस्तों बहुत सी लेडीज ये चाहती हैं कि उनकी पीरियड जल्दी से जल्दी आ जाए तो आपको ये नुस्खा जरूर आजमाना चाहिए। यहाँ पर हम सबसे पहले बात करेंगे कि पीरियड ना आने के कारण क्या हो सकते हैं। दोस्तों अगर आप किसी भी चीज़ का कारण समझते हैं तो उसके उपाय को भी आसानी से कर पाते हैं और वो उपाय बहुत कारगर साबित होता है। दोस्तों अक्सर महिलाएं सोचती हैं कि प्रेगनेंसी ही एक कारण है जिसके कारण पीरियड नहीं आती है, लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है, और भी बहुत से कारण होते हैं जिसके कारण आपकी पीरियड रुक जाती है या इरेगुलर हो जाती है। तो पहले हम जानेंगे उसके कारण के बारे में और उसके बाद हम जानेंगे उपाय के बारे में। तो दोस्तों कारण होता है आपका मेंटल स्ट्रेस। अगर आपको बहुत ज़्यादा तनाव है किसी महीने, आपका मेंटल स्ट्रेस किसी भी काम के कारण बहुत ज़्यादा हाई हो गया है, आप मेंटली डिस्टर्ब अपने आप को समझ रहे हैं, इसके कारण भी आपकी पीरियड रुक सकती है। किसी महीने आपने वेट बहुत ज़्यादा गेन कर लिया है, अचानक से अगर आपका वेट ज़्यादा बढ़ता है या फिर ज़्यादा नीचे होता है, आपका वेट बहुत कम होता है, उसके कारण भी आपकी पीरियड रुक जाती है। इसके अलावा दोस्तों लाइफ स्टाइल में अचानक से चेंज हो जाता है या फिर आपने वेदर कहीं पर चेंज किया है, आप कहीं और है फिर ट्रेवल करके किसी और जगह पर जाते हैं तो भी आपकी पीरियड में आपको इरेगुलरिटी दिखाई देती है। इसके अलावा अगर आपको कोई भी मेडिकल प्रॉब्लम है, आपकी दवाइयाँ चल रही हैं, आपको पीसीओडी है या फिर पीसीओएस है, जिसके कारण भी आपकी पीरियड रुक जाती है। इसके अलावा हार्मोनल अचानक से बदलाव होने के कारण, आपको बीपी की प्रॉब्लम होने के कारण या फिर थायराइड की प्रॉब्लम होने के कारण, आपके उल्टा सीधा खाने के कारण भी आपकी पीरियड इरेगुलर हो सकती है। तो गाइज ऐसे में आपको उपाय क्या करना है? उपाय के लिए दोस्तों इस समय आपको गर्म तासीर की चीज़ों का सेवन करना है। जो गर्म तासीर की चीज़ें होती हैं वो आपके पीरियड को लाने में बहुत ज़्यादा सक्षम होती हैं।
अक्सर प्रेगनेंसी में जिन चीज़ों को खाने के लिए मना किया जाता है, अगर आपको पीरियड लाना है तो आपको उन्हीं चीज़ों का सेवन करना चाहिए, जैसे कि कच्चा पपीता या फिर पाइनएप्पल। ये दोनों ही गर्म तासीर के होते हैं। इसके अलावा आप गुड़ का सेवन ज़्यादा कर सकती हैं, खजूर का सेवन ज़्यादा कर सकती हैं। पूरे दिन आप गुनगुने पानी का इस्तेमाल कर सकती हैं। इसके कारण भी आपकी बॉडी का टेम्परेचर हाई होता है और आपकी पीरियड जल्दी आ सकती है। अब हम जान लेते हैं एक नुस्खे के बारे में जो बहुत ही ज़्यादा कारगर है। दोस्तों, ये आजमाया हुआ नुस्खा है। जब भी मेरे साथ ऐसा कुछ होता है, मैं इसी काढ़े का इस्तेमाल करती हूँ और एक दिन के अंदर ही मेरी पीरियड आ जाती है। कई बार देखा गया है कि लोगों को एक घंटे के अंदर ही फ़ायदा होता है। तो गाइज, अब देख लेते हैं कि इसकी प्रिपरेशन कैसे करनी है। इसके लिए आपको एक बॉल में एक गिलास पानी लेना है और उसे उबलने के लिए रख देना है। फिर इसमें एक इंच के बराबर अदरक का टुकड़ा डालना है खिसने के बाद, और इसके बाद हमें डालना है इसमें आधे चम्मच के लगभग हल्दी। दोस्तों, हल्दी के बाद हमें इसमें एक चम्मच सौंफ और जीरे को कूट करके डालना है और इसे अच्छी तरह से उबलने देना है। उबलते हुए जब ये पानी एक ग्लास से आधा ग्लास हो जाएगा तब आपको इसका यूज़ करना है। दोस्तों, इसे हल्का गुनगुना ही यूज़ करना है, लेकिन रात में जब आप सोने जा रहे हों, सोने से कुछ देर पहले ही आप इसको पी लें हल्का गुनगुना करके और उसके बाद सो जाएं। दूसरे दिन हो सकता है कि आपकी पीरियड आ जाएगी। अगर नहीं आती है तो आप कम से कम तीन दिन इसका इस्तेमाल ज़रूर करें। हर रात सोने से पहले आप इसका इस्तेमाल करेंगे, तीन दिन से ज़्यादा आपको नहीं करना है तो आपकी पीरियड ज़रूर आ जाएगी। लेकिन गाइज, इसे लेने से पहले आप अपनी प्रेगनेंसी ज़रूर चेक कर लें, उसमें आपको इसे नहीं लेना है।